हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस हीरो आईएसएल के मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा Kerala Blasters versus Mumbai City FC के बीच। मैच का वेन्यू होगा केरला, किक ऑफ होगा रात में 7:30 पीएम पे। तो बात की जाए मुंबई सिटी एफसी की, तो इन्होंने अभी तक जो सीजन की शुरुआत है वो मेरे अकॉर्डिंग डिसेंट सी की है। स्टार्टिंग तीन में अपने एक मैच जीता है, दो ड्रॉ है, जबकि केरला ब्लास्टर्स का जो सीजन का पहला मैच था वो तो अच्छा गया था, लेकिन उसके बाद के अपने पिछले दोनों मैचेस हार चुकी है, यानी कि इनका up to the mark start नहीं हुआ है। फिलहाल ये मैच केरला के घर में, और आप केरला के फैंस जानते हैं बहुत ज़्यादा अपनी टीम को चेयर करते हैं, तो पूरा पूरा होम सपोर्ट होगा वो केरला ब्लास्टर्स के फेवर में होगा। ओवरऑल स्क्वाड क्वालिटी में भी अच्छे हैं, लेकिन वहीं दूसरी तरफ मुंबई सिटी एफसी भी इस season one of the top contender है आईएसएल टाइटल जीतने की और बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है, तो इनके अगेंस्ट केरला ब्लास्टर्स का ये मैच ईजी नहीं होगा। फिलहाल मैं यहाँ पे विनर प्रिडिक्ट नहीं कर पा रहा हूँ, किसी भी साइड ये मैच जा सकता है, दोनों टीम अच्छी है, केरला अपने घर में खेल रही है, मुंबई वैसे भी स्ट्रॉन्ग है। तो अभी मैं स्मॉल लीग में एक बैलेंस टीम बनाने वाला हूँ, बट अगर मुझे किसी एक टीम को हल्का एडवांटेज देना होगा मैं स्लाइटली मुंबई सिटी एफसी को ज़्यादा एडवांटेज दूंगा। वैसे मैं बैलेंस टीम ही बना रहा हूँ, बट अगर किसी एक टीम के फेवर में बनानी हुई आई थिंक मैं मुंबई सिटी एफसी को बैक करूंगा इस मैच में विन करने के लिए। लेकिन मैंने आपको बता दिया मैच इधर भी जा सकता है, किसी भी साइड जा सकता है, और मुझे ज़्यादातर लग रहा है वन वन टू टू ड्रॉ में मैच फिनिश हो सकता है। तो डायरेक्ट प्रोबेबल लाइन पे आते हैं, उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स होगी वो आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। 4700 के आसपास सब सारा चैनल आपको मिल जाएगा, तो जरूर ज्वाइन कर लीजिए आप मेरे Telegram Channel से। अब मैं आपको दिखाता हूँ पॉइंट्स टेबल। तो फिलहाल फोर्थ पोजीशन में मुंबई सिटी एफसी तीन में एक जीती है, दो ड्रॉज हैं, जीरो लॉस हैं, छः गोल स्कोर किए, चार गोल कंसीड किए और फाइव इनके पॉइंट है। जबकि केरला ब्लास्टर्स है नाइन्थ पोजीशन में, तीन में एक जीती है, दो लॉसेस हैं, छह गोल स्कोर किए, लेकिन बहुत ज़्यादा आठ गोल कंसीड कर दिया और तीन इनके पॉइंट है। एक तरफ आप देखेंगे मुंबई अटैकिंग और डिफेंसिव वाइज डिसेंट है, केरला ब्लास्टर अटैकिंग वाइज अच्छी है, लेकिन डिफेंसिवली इन्होंने तीन मैचेस में बहुत ज़्यादा आठ गोल कंसीड कर दिया, जो कि कहीं ना कहीं कंसर्निंग साइन है एक तरीके से देखा जाए। अब मैं आपको दोनों टीम का लास्ट मैच दिखाता हूँ। तो जो मुंबई सिटी एफसी ने अपना लास्ट मैच खेला है आईएसएल में, उन्होंने एक वन वन का ड्रॉ खेला है जमशेदपुर एफसी से, शांगटे का गोल था और ग्रेग स्टीवर्ट का असिस्ट था। वहीं उड़ीसा एफसी ने पिछले मैच में केरला ब्लास्टर को टू वन के मार्जिन से हराया था, जो केरला के लिए एक गोल आया था हरमनजोत खाबरा ने मारा था और लूना का असिस्ट आया था। बाकी मैंने बता दिया अभी यहाँ पे विनर प्रेडिक्ट कर पाना थोड़ा मुश्किल है, तो मैं अभी के लिए स्मॉल लीग में एक बैलेंस टीम बनाने वाला हूँ। तो डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं। पहले बात मुंबई सिटी एफसी की कर लेते हैं। तो यहाँ पे कोई क्लियर कट फेवरेट तो नहीं है। अगर मैं छह प्लेयर मुंबई के पिक करूंगा, मैं पांच केरला के भी पिक करूंगा। अगर मैं पांच प्लेयर मुंबई के पिक करूंगा, मैं छह केरला के पिक करूंगा, जिससे कि मेरा एक बैलेंस बन जाए।
तो मुंबई सिटी एफसी की प्रोबेबल इलेवन देखते हैं। पूर्वा लचेम्पा इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर होंगे राहुल भैके, ग्रिफिट्स, मेहताब सिंह और संजीव स्टेलिन। फिलहाल मैं क्लीन शीट के लिए नहीं जा रहा हूँ, आई थिंक दोनों जगह से गोल आ सकता है। तो अभी मैं दोनों टीम से टोटल मिला के तीन ही डिफेंडर पिक कर रहा हूँ। मैं ज़्यादा मिडफील्डर और अटैकिंग प्लेयर पे फोकस करने वाला हूँ दोनों ही टीम्स के। तो अगर मैं तीन पिक कर रहा हूँ, मैं दो मुंबई एक केरला, या ऐसा हो सकता है मैं दो केरला एक मुंबई का पिक करूँ, जिससे कि मेरा डिफेंस सेक्शन में एक बैलेंस बन जाए। अगर आपको लग रहा है मुंबई क्लीन शीट आएगी, आप तीन के तीन डिफेंडर उनके पिक कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है केरला की क्लीन शीट आएगी, आप केरला के तीनों डिफेंडर पिक करके चल सकते हैं। फिलहाल इनके डिफेंस में मेरी नंबर वन चॉइस है ग्रिफिट्स। हेडर में अच्छे हैं, अभी तक डिफेंसिवली बहुत अच्छा किया और पासेस भी बहुत कर रहे हैं, तो इनको मैं श्योरली पिक करूंगा। अभी मैं दो यहाँ से पिक कर रहा हूँ तो मेरे सेकंड चॉइस राहुल भैके हैं। भैके कभी भी हेडेड गोल लगा सकते हैं, ये भी हेडेड में अच्छे हैं और ये डिफेंसिव वर्क भी करते हैं, पासेस भी करते हैं और ये इस राइट बैक पोजीशन से असिस्ट वगैरह भी प्रोवाइड कर सकते हैं। इस वजह से मैं अपना सेकंड डिफेंडर राहुल भैके को पिक करके चल रहा हूँ। लेकिन अगर आपको एक ही पिक करना है, आप सिर्फ ग्रिफिट्स को पिक कर सकते हैं, बाकी आप चाहे तो दो डिफेंडर अपोनेंट केरला ब्लास्टर के भी ले जा सकते हैं। अगर आपको भैके पे ट्रस्ट नहीं है, इनको पिक नहीं करना, तो आप संजीव स्टेलिन या मेहताब सिंह में किसी एक के साथ जा सकते हैं। फिलहाल मैं ग्रिफिट्स भैके को पिक कर रहा हूँ। अगर मेरे को यहाँ से तीनों पिक करने हुए, शायद मैं स्लाइटली संजीव स्टेलिन की तरफ जाऊँ अपना थर्ड डिफेंडर, क्योंकि लेफ्ट बैक पोजीशन से असिस्ट कर सकते हैं। लेकिन अभी तक मेहताब सिंह ने भी फैंटेसी वाइज अच्छे पॉइंट दिए, तो आप चाहे तो इनको भी पिक करके चल सकते हैं। अपुया यानी कि लालंग माविया को मैं इग्नोर कर रहा हूँ, डिफेंसिव मिडफील्ड में अभी तक बहुत ज़्यादा खास किया नहीं है। मैं जाहू को श्योरली पिक करने वाला हूँ। ये वो रिलायबल प्लेयर है जो बिना गोल असिस्ट के 25 plus guaranteed point maximum matches में देते हैं। ग्रेग स्टीवर्ट के साथ कॉर्नर किक फ्री किक भी शेयर करेंगे और जाहू ओपन प्ले से गोल असिस्ट करने में भी केपेबल है, तो जाहू मस्ट पिक है। इसके अलावा मेरे अकॉर्डिंग ग्रेग स्टीवर्ट तो वैसे ही मस्ट पिक है, best player of Mumbai City FC. पिछले सीजन भी one of the best player थे पूरे आईएसएल में। एक गोल और तीन असिस्ट ऑलरेडी कर चुके हैं, corner kick free kick share करेंगे, पेनल्टी टेकर भी यही है। इस मैच में कैप्टनसी के टॉप ऑप्शन रहेंगे ग्रेग स्टीवर्ट, तो स्टीवर्ट मस्ट पिक है, जाहू मस्ट पिक है और मेरे अकॉर्डिंग नोगेरा भी मस्ट पिक है। नोगेरा भी एक गोल कर चुके हैं और इनके पास बहुत अच्छा असिस्ट पोटेंशियल है। पिछले सीजन एफसी गोवा में भी इन्होंने बहुत ज़्यादा असिस्ट प्रोवाइड किए थे और बिना गोल असिस्ट के भी नोगेरा अच्छे पॉइंट दे सकते हैं। तो मैं इन तीनों को तो श्योरली पिक करके चल रहा हूँ। अब एक स्पॉट है, उसमें आप बिपिन सिंह वर्सेस छांगटे में किसी एक के साथ जा सकते हैं। ऑल्दो दोनों ने एक एक गोल मारा है, दोनों बिना गोल असिस्ट के बहुत ज़्यादा पॉइंट तो नहीं देते, बट मैं स्लाइटली एज कर रहा हूँ बिपिन सिंह की तरफ, मुझे ज़्यादा कंसिस्टेंट लगते हैं। आई थिंक ये ज़्यादा डिफेंसिव वर्क भी कर सकते हैं एज कंपेयर टू छांगटे, लेकिन आप चाहे तो छांगटे के साथ जा सकते हैं। पिछले मैच में छांगटे ने गोल स्कोर किया है। अब मैं दोनों को एक साथ पिक नहीं कर सकता, अगर मैं इन दोनों को पिक कर रहा हूँ एक साथ तो मे भी मुझे हो सकता है कलयुजनी या लूना में किसी एक केरला ब्लास्टर के बेस्ट प्लेयर को ड्रॉप करना पड़े जो मिडफील्ड सेक्शन में लिस्टेड है। इस वजह से मैं इन दोनों में किसी एक के साथ जा रहा हूँ। अभी मैं बिपिन सिंह के साथ गया हूँ, लेकिन आप चाहे तो छांगटे को ही पिक कर सकते हैं, या आपको नोगेरा पे ट्रस्ट नहीं है तो आप नोगेरा हटा के बिपिन और छांगटे दोनों को पिक करके चल सकते हैं। तो ये मुंबई सिटी एफसी की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी।
फिलहाल पेनाल्टी इनकी स्टीवर्ट लेंगे और ये मैंने मुंबई सिटी एफसी के लिखे हैं इस सीजन के हीरो एसएल के स्टेट। आप ये स्टेट देख लेना, इससे जो है आपको प्लेयर्स के बारे में थोड़ी बहुत नॉलेज हो जाएगी। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिला रहा हूँ, इस मैच की फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स के लिए आपको ज्वाइन करना है हमारे Telegram Channel से। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। 4700 के आसपास सबसे वाला चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं केरला ब्लास्टर्स की। तो प्रभसुखन सिंह गिल इनके गोलकीपर होंगे। अभी मैं इनको पिक कर रहा हूँ, I think Mumbai ज़्यादा अटैक कर सकती है, मैं गोलकीपर इनको पिक कर रहा हूँ, लेकिन आप चाहे तो मुंबई सिटी एफसी के गोलकीपर लचेम्पा के साथ भी आ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम प्रिडिक्ट कर रहे हैं कि मुंबई ज़्यादा अटैक करिए, लेकिन ऐसा हो सकता है केरला अपने घर में ज़्यादा अटैक करे, तो गोलकीपिंग सिलेक्शन आपके ऊपर है। लेकिन फिलहाल मैं प्रभसुखन सिंह गिल को पिक करके चल रहा हूँ। अभी मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, मैं टोटल तीन ही डिफेंडर पिक कर रहा हूँ, दो मैं मुंबई से ले आ रहा हूँ, एक ही मैं यहाँ से ले आऊँगा, लेकिन आप चाहे तो यहाँ से भी ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन पिक कर सकते हैं। फिलहाल चार इनके डिफेंडर होंगे, खाबरा, लेस्कोविच, होर्मीपाम और जैसल कर्नेरो। अभी के लिए मेरी नंबर वन चॉइस है हरमनजोत खाबरा। लास्ट मैच में एक हेडेड गोल मारा, हेडर में अच्छे हैं और डिफेंसिव वर्क भी करते हैं, अटैकिंग रन भी बनाते हैं, जिससे कि रैंडम गोल असिस्ट भी कर सकते हैं। इस वजह से मैं इनको पिक कर रहा हूँ। अगर आपको एक से ज़्यादा पिक करने हैं, लेस्कोविच, होर्मीपाम, जैसल तीनों ही अच्छे हैं, लेकिन स्लाइटली मैं लेस्कोविच या होर्मीपाम में किसी एक के साथ जाऊंगा। दोनों इंटरसेप्शन बहुत करते हैं और पासेस वगैरह के पॉइंट दे सकते हैं, क्योंकि जैसल थोड़े से इनकंसिस्टेंट है, वैसे अटैकिंग रन बनाते हैं, लेकिन I think Mumbai city FC वाले मैच में उतनी फ्रीडम इनको नहीं मिलेगी। फिलहाल मैं खाबरा पिक कर रहा हूँ, लेकिन इसके अलावा अगर आपको दो या तीन पिक करने हैं, तीन पिक करने हैं तो आप सिंपली लेस्कोविच, होर्मीपाम दोनों को ले आना, दो पिक करने हैं तो लेस्कोविच वर्सेस होर्मीपाम में आप अपना कॉल ले लेना। फिलहाल मैंने यहाँ से खाबरा पिक किया है। पूतिया और जिक्सन में दोनों को इग्नोर कर रहा हूँ मिडफील्ड से। पूतिया कभी कभी कॉर्नर वगैरह लेते हैं, लेकिन अभी इनसे और ज़्यादा बेटर ऑप्शन मिल रहे हैं, क्योंकि मिडफील्ड सेक्शन में बहुत ज़्यादा स्पॉट्स हमारे पास नहीं बचे। मैं फिलहाल के लिए साल अब्दुल समाद को भी इग्नोर कर रहा हूँ। I think ये केरला ब्लास्टर्स का बेस्ट इंडियन अटैकिंग प्लेयर है, गोल वगैरह कर सकता है, लेकिन बिना गोल असिस्ट के ज़्यादा पॉइंट नहीं देता और जल्दी सब्सिट्यूट हो जाता है। इस वजह से मिडफील्ड में ऑप्शन भी बहुत ज़्यादा नहीं थे, मैंने सहल को भी इग्नोर किया है। मैं लूना और कलयुजनी इन दोनों को भी कर रहा हूँ। लूना इनका बेस्ट प्लेयर है, लास्ट सीजन भी बेस्ट प्लेयर था, एक गोल एक असिस्ट ऑलरेडी कर चुका है और ये भी बिना गोल असिस्ट के विदाउट गोल असिस्ट गारंटीड 25 से 30 पॉइंट तो दे गई और मोस्ट प्रोबेबली पेनाल्टीज में हो सकता है। वैसे लास्ट सीजन वेचकस लेते थे, जॉर्जिया परेरा डियास लेते थे, वो दोनों क्लब छोड़ के चले गए, तो ऐसा हो सकता है लूना ले या कलयुजनी डिमांटाकोस में भी कोई पेनाल्टी ले सकता है। कलयुजनी में इसलिए भी कर रहा हूँ, अभी तक इनका टॉप स्कोरर है, तीन गोल मार चुका है और वो तीन गोल इन्होंने स्टार्टिंग दो मैचेस में ही मार दिए थे, पिछले मैच में गोल नहीं आया, लेकिन बहुत अच्छी फॉर्म में ये भी मस्ट पिक रहेंगे अलॉन्ग साइड लूना। और ये दोनों ही अगर आप केरला ब्लास्टर को बैक कर रहे हैं, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के टॉप ऑप्शन रहने वाले हैं। फिलहाल मैंने डिमांटाकोस को भी पिक किया, इस सीजन इनका मेन नंबर नाइन है, ऑल दो गोल नहीं आया लेकिन ये अच्छा लगा है मुझे। I think it's just a matter of time, इनसे आपको गोल देखने को मिलेगा। बट अगर इनका गोल असिस्ट नहीं आया ना, ये बिना गोल असिस्ट के ज़्यादा पॉइंट नहीं देंगे। अगर आपको लगता है डिमांटाकोस का गोल असिस्ट नहीं आएगा, तो जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, मैं टोटल तीन डिफेंडर पिक कर रहा हूँ, आप वो तीन डिफेंडर को चार भी कर सकते हैं, एक आप एक्स्ट्रा डिफेंडर केरला ब्लास्टर का भी कर सकते हैं लेस्कोविच वर्सेस होर्मीपाम में। तो ये केरला ब्लास्टर्स की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से भी आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी।
बाकी ये मैंने केरला ब्लास्टर्स के इस सीजन के स्टेट लिखे हैं अभी तक के, आप ये स्टेट देख लेना। अभी जो मेरी prediction में एक सिंपल टू टू ड्रॉ के साथ जा रहा हूँ, मैं विनर प्रेडिक्ट नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन ये इधर साइड टू वन हो सकता है, इधर साइड वन नील हो सकता है, एक गोललेस ड्रॉ भी हो सकता है। कहने का मतलब है कोई भी टीम ये मैच निकाल सकती है। अभी के लिए मैं एक स्कोर ड्रॉ के साथ जा रहा हूँ। तो फिलहाल के लिए ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने प्रभसुखन सिंह गिल केरला के, उनके एक डिफेंडर हरमनजोत खाबरा लिए, दो डिफेंडर मैंने मुंबई से ग्रिफिट्स और बैके लिए। अगर आपको सेकंड डिफेंडर केरला का लेना है तो आप बहके हटा के वहां से होर्मीपाम या लेस्कोविच में किसी को पिक करके चल सकते हैं। यहाँ मैंने लूना और कलिनी लिए केरला ब्लास्टर से, और मैंने बिपिन जाहू और नोगेरा लिया मुंबई सिटी एफसी से। आपको लग रहा है बिपिन सिंह फ्लॉप जाके आप इनको हटा के लालिंग ज्वाला छांगटे को पिक करके चल सकते हैं। यहाँ मैंने ग्रेग स्टीवर्ट और डिमांटाकोस लिया, आपको लग रहा है डिमांटाकोस फ्लॉप जाएंगे, डिमांटाकोस हटाइए, second defender of Kerala Blaster या चाहे तो third defender of Mumbai City FC Mehtab Singh या संजीव स्टेलिन में किसी एक को पिक करके चल सकते हैं। फिलहाल हम एक ड्रॉ के लिए जा रहे हैं। अभी के लिए मैं कैप्टनसी स्टीवर्ट को दे रहा हूँ। ग्रेग स्टुअर्ट मेरे कैप्टन है। वाइस कैप्टनसी में मेरे पास दो बेस्ट ऑप्शन है, कल्यूजनी और लूना का, बिकॉज मैं एक ड्रॉ एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। आपको लगता है डिमांटाकोस अच्छा करेंगे, आप इनको भी वाइस कैप्टन कर सकते हैं, या आप ग्रेग स्टुअर्ट को वाइस कैप्टन करके कल्यूजनी वर्सेस लूना में किसी एक को कैप्टन कर सकते हैं। तो फिलहाल के लिए ये मेरी डेमो रफ टीम थी। मेरी अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको ज्वाइन करना है हमारे Telegram Channel से, तो मेरे Telegram Channel का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज्वाइन कर लीजिए।